Hello friends, welcome back into real information YouTube channel. तो मेरा नाम है लवप्रीत और तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ file system के बारे में। हम आज जानेंगे तीन file system के बारे में, FAT thirty two, N T F S और साथ ही ExFAT file system के बारे में, और साथ ही मैं आपको बताऊंगा इनमें क्या डिफरेंस है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, आज की वीडियो में आपको कमाल की जानकारी मिलने वाली है।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे real information YouTube channel को और इस बेल आइकन पर प्रेस करना मत भूलिएगा हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए।
दोस्तों file system एक किस्म का डाटाबेस होता है जिसमें file को स्टोर किया जाता है। किसी भी ड्राइव में कोई ना कोई file अगर हमने कॉपी करनी है तो किसी ना किसी file system की जरूरत पड़ती है। दोस्तों आज हम जानेंगे तीन file system के बारे में। तो सबसे पहले जानते हैं फैट थर्टी टू के बारे में। फैट थर्टी टू को नाइनटीन नाइंटी सिक्स में बनाया गया था और दोस्तों फैट थर्टी टू से पहले इसके ओल्ड वर्जन जैसे फैट, फैट एट और फैट सिक्सटीन आए हैं। उसके बाद इसे डेवलप कर कर फैट थर्टी टू किया गया और फैट थर्टी टू को यूनिवर्सल file system भी कहा जाता है क्योंकि दोस्तों ये हर किसी डिवाइस में यूज़ किया जा सकता है, हर कोई ऑपरेटिंग सिस्टम और डिवाइस इसे सपोर्ट करता है, इसीलिए इसे यूनिवर्सल file system भी कहा जाता है। अब बात करते हैं NTFS के बारे में। NTFS की फुल फॉर्म है new टेक्नोलॉजी file system. तो दोस्तों इसे नाइनटीन नाइंटी थ्री में लॉन्च किया गया था विंडोज एन टी के साथ, और उससे पहले दोस्तों विंडोज में V FAT file system use किया जाता था जिसे कहा जाता है वर्चुअल file एलोकेशन सिस्टम, क्योंकि दोस्तों इसमें काफ़ी ज़्यादा खामियां थी और इसमें डाटा लॉस होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस थे, तो इसलिए दोस्तों NTFS का यूज़ किया जाता है विंडोज़ में, क्योंकि दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा सिक्योर है और काफ़ी ज़्यादा फास्ट भी है वी फैट के कंपैरिजन में। तो दोस्तों अब बात करते हैं ExFAT file system की। ExFAT file system की फुल फॉर्म है एक्सटेंडेड file एलोकेशन सिस्टम। इस file system को दो हज़ार छह में इंट्रोड्यूस किया गया था। यह file system काफ़ी ज़्यादा एडवांस है कंपैरिजन NTFS और फैट थर्टी टू के। दोस्तों अब बात करते हैं इनमें क्या डिफरेंस है। अगर फैट थर्टी टू की मेमोरी की बात की जाए तो इसमें सिर्फ फोर जी बी तक का डाटा हम डाल सकते हैं, और और अगर NTFS की बात करें तो इसमें हम सिक्सटीन टी बी तक का डाटा डाल सकते हैं। और इसके अलावा अगर हम ExFAT की बात करें तो इसमें एक पेटाबाइट तक का डाटा डाला जा सकता है। तो अब बात करते हैं इनमें कौन सा सिस्टम ज़्यादा सिक्योर है। तो दोस्तों अगर फैट थर्टी टू की बात करें तो ये बिल्कुल ही सिक्योर नहीं है। आप कोई भी डाटा डालें तो उस पर कोई भी पासवर्ड वगैरह नहीं लगा सकते, किसी भी फोल्डर को आप सिक्योर नहीं कर सकते। तो NTFS की बात करें तो इस पर आप पासवर्ड लगा सकते हैं किसी भी फोल्डर या फिर file पर। और दोस्तों ExFAT में भी सेम है, आप किसी भी file और फोल्डर पर अपना पासवर्ड लॉक लगा सकते हैं। अगर हम कंप्रेशन की बात करें तो फैट थर्टी टू में हम कोई भी कंप्रेशन नहीं कर सकते और NTFS और ExFAT में हम कंप्रेशन कर सकते हैं। अगर डाटा इंक्रिप्शन की बात करें तो दोस्तों data encryption FAT thirty two में नहीं किया जा सकता, लेकिन N T F S और ExFAT में किया जा सकता है। मैंने आपको पहले वीडियो में बताया है कि डाटा इंक्रिप्शन क्या होता है। अगर आप अपना डाटा इंक्रिप्ट कर कर डालते हैं अपने अपने स्टोरेज डिवाइस में तो दोस्तों आपका डाटा सिक्योर रहता है। अगर आपका डिवाइस खो जाए या फिर कोई चुरा ले तो उसमें वो डाटा नहीं रीड कर सकता कि उसके अंदर क्या डाटा है। उसके लिए एक की होती है जो सिर्फ आपके पास होगी। तो दोस्तों उम्मीद है आज की वीडियो में आपको काफ़ी कुछ नया जानने को मिला होगा और आपको इन file system के बारे में अच्छी जानकारी मिली होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो क्वेश्चन जरूर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। और मैं दोस्तों मिलता हूँ आपसे नई वीडियो में कुछ नई information के साथ। तब तक के लिए अपना रखिएगा ख्याल। Good bye.